भाजपा की सरकार में MGM होस्पिटल में कुत्ता बिल्ली गाय सुवर बेड़ पे सोता था बहुत गर्व के साथ कहना चाता हूँ कि MGM गर्व की बात है मैं उस पे आ रहा हूँ गर्व की बात है कि नि उस पे मैं आपको बोलूँगा फिर आप बताएंगे हमको बन्ना गुपता वो सक्स का नाम है जो छे मैना के अंदर इसको टीये में चोर मनीपाल से अच्छा हस्पिडल करके देए पहले कुत्ते सोते थे लेकिन आज पेशन्ट जमीन पे आज भी सो रहे है जमशेदपुर में higher quality education के लिए कोई संस्था क्यों नहीं है जमीनों को हम लोग सरकार से लेकर करके उसमें चुट्स बनाएंगे मैं ही एक ऐसा सक्स हूँ जिसको भाजपा के वोटर्स भी वोट देंगे जो आप कहे रहे हैं भाजपा वोटर्स को लोभानी के लिए कि मैं हिंदू हूँ और मंदिर मैंने बनाया है जनता के बीच किस मुद्दो को लेकर जाएंगे क्या मैनिफेस्टो होगा लोगों के बीच की ताकि लोग आपको वोट करें सबसे पहले शहर में नशामुक्त सहर बनाऊंगे परशासन से बात करके एंजियो से बात करके नशामुक्त जम्शेतपूर बनाना मेरा पहला लक्ष है मेरे ही वाओं को यहां पर नोकरी हो मेरे बच्चे जो आई टी आई डिप्लोमा इंजिनेरिंग एंबीए सीए करके आज दुसरे इंस्टूट दुसरे जगा जा रहे हैं वो कहीं नहीं जाए वो मेरे जम्शेतपूर में यहीं पर नोकरी मिले ऐसी विवस्था करूँगा ये दो मुद्दा प्रात्मिक है प्रात्मिकता दियेंगे इस दोने मुद्दे पर जो एक जन प्रतिती आराम से कर सकता है तो ये दो चो मुद्दा है मेरा आपने कहा कि र लाज के लिए स्वास्विधा है या सिक्षा प्रवाइड करने के लिए यहां के यूथ आपने पलाइन की बात जरूर कही कि लोग रोजगार पानी के लिए बाहर जा रहे हैं लेकिन एक यूथ यहां पढ़ने के लिए भी बाहर जा रहा है इस छेत्र में या इस किए और यहां पर हम लोग मनित्भाइश इंसिट को लाने कां किया और आज बच्चे लोग यहां पर देश-विदेश से भी बच्ची हा कर पढ़ रहे हैं हमारे बच्चों कोटा भी विवस्था की गई है जारकन के बच्चों को 25 पर सेंट का यह सारे चीजे हुई है हम की तो हम जो सिर्ष नित्युत हैं उनसे बात करके और यहां पर बहुत सर इसकोप से आप टाटा के साथ करेंगे यहां पर बहुत सर इसी खाली पड़ी जमीन है जो अवैद लोग भूमी माफिया लोग इसको छेक रहे हैं वो ऐसे जमीनों को हम लोग सरकार से ले करके उसमें इस चूट्स बनाएंगे जिसमें इंप्लॉइमेंट जेनेटों का हमारे बच्चे आज दूसरे चेत्र के बच्चे हमारे यहां पढ़ने आ रहे कल का और वी बच्चे हम जब एजुकेशन हब यहां बनेगा तो और वी लोग पढ़के आगा और जहारखन का पैसा जहारख साल पहले भाजपा की सरकार में MGM हॉस्पीटल में कुत्ता, बिल्ली, गाय, सुवर, बेड़ पे सोता था मानने मंतरी बनना गुपताजी के आने के बाद, कौनग्रेस आ जहारमों मों के सरकार आने के बाद और स्वास्त मंतरी बनने के बाद MGM में कम से कम साप, सुत्रा, स और मरीजों का इलाज हो रहा है बेड जब ज़्यादा मरीज जब ज़्यादा हो सकता है बेड नीचे हमने बिच्वा के सुलवाते हैं लेकिन क्या करेंगे जनसांख्या जा दिया है चुकि यहां पर बेंगॉल और उडिसा के भी पेसेंट आ जाते हैं तो यह चीजे हम लोग को ने इसमें सुधार किया है हमको लगता है कि और भी कुछ मेडिकल इंस्टूट्स को अगर हम लोग यहां पर लाएंगे जो मेरी प्राथमिक्ता मेरी सोच है तो हमारा स्वास सुविधा में हमनों सुधार करें एमजियम पर आते हैं कोलहान का एक मादर लाइफ लाइन कह है जाने अला अस्पताल है घरीबों का हाल आप एक बार जाकर देखे सही से लाज नहीं हो रहा है आक्सिडेंट केस कवर करने मैं खुच जाता हूं एम्बुलेंस उतारने तक कोई वाड़ बॉय नहीं आता है कहते हैं अपने सोतार लीजे जब तक की मौत हो जाती है तो क् कोई मंत्री या कोई भी विधायक तभी काम कर सकता है जब वो अपने mentally free हो बन्ना गुपता जी के उपर में भाजपा के द्वारा जितना दो बर करोना हुआ उसके बाद भी उन्हें जागे काम किया तो हमको लगता है कि सुधार हुई है MGM में और मैंने पहले भी कहा आपसे कि अभी सुधार की बहुत गुंजाई से हुआ बहुत सुधार होना चाहिए और कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर कुछ स्थिती परिस्थिती आप सुची गए तुरंत जो 30 साल 40 साल से जो होता आया है उसको एक दिन में कर देंगे और फ्री एंड नहीं मैंने अगर आप बहुत अच्छे तैराक हैं आपको हम बोलेंगा भी सुर्ण डेखा न दी आप पार कर दिजिए तो आप तैराक हम बोलेंगा हम पार कर देते है लेकिन आपका हाथ पैर हम बांदेंगे तब आप कितने भी अच्छा तैराक रहें हैं पार नहीं कर सेंगे अगर उनको फ्री हैंड कर दे तो मैं यह दावा करता हूं कि छे मेना के अंदर बन्ना गुपता वोल्सक्स का नाम है जो छे मेना के अंदर इसको टीम हो मनीपाल स चे मेना के अंदर में बन्ना गुपता असको टीम में सचा बना के दिखा देगा हाथ पैर खूलने से मुराद है केंदर में कॉंग्रेस को लाए जाए केंदर में कॉंग्रेस की सरकार हो कॉं覺स्स की सरकार हो जब दूरों ज़हा कॉंकर की सरकार होगी तब ही बनना कुपता जी को MGM को मैं बना सकेंगे अगर आप चाहते हैं कॉंगर सरकार सेंटर में लाए कॉंगर सरकार जब कॉंग्रेस की सरकार होगी तभी बन्ना कुपता जी को MGM को बना सकेंगे अगर आप चाहते हैं कॉंग्रेस सरकार सेंटर मिलाइए कॉंग्रेस सरकार ज्हारकन मिलाइए देखें अगर TMA से बढ़िया नहीं होगा तो आप राजितिक छोड़ देंगे पूरवी जमशेद पूर का पूरवी विधान सभा सिटिंग में ले सर्यू राय और गुवर दास गूट में हमेशा कुछ तूटू में में की खबर आते रहे इस बीच अब आप बीच में आएंगे या चुनौल लड़ना आप सबका धिकार है चुनौल लड़ना आवेजा का कॉंग्रेसी कार करता कैसे अपने आपको देखेंगे इस छेत्रे में खास कर क्योंकि यह हॉट सिट माना जाता है पूरे विधान सभा में लेकि मैं ही एक ऐसा सक्स हूँ जिसको भाजपा के वोटर्स वी वोट देंगे और मैं ही जितूंगा इसलिए कि मैं यहां का भू कॉंग्रेसी रहे टेडिनिस्ट में है कॉंग्रेस में रहे स्वर्गय स्री विश्यस्वर खान जो टिंप्रेट उनन के मजदूर नेता थे प्रख्यात मजदूर नेता थे सब जानते हैं उनको और मैं भी अच्छात्र जीवन से ही नसुआई का राजिनती के यूद कॉंग कनदख किया हो मेरे बेटा भी और दोनों बेटा भी कॉंग्रेसी है ऐख डानी को से अंच लोग यहां के लोग हम लोग जानते हैं कि पंडित विजया खान जो है वह वह परिवार आरा आए अव दो का सेवा क्या है दी इस विजधान सवा सबस्क वह जानते हैं जरूने इत ये सबसे पुरानी मंदीर है, सुर्ण मंदीर तो 10-15 साल हुआ बना हुआ, ये मंदीर बने में 70-80 वर्स हो गया मंदीर बने में, मतलब ये जो आप कह रहे हैं, भाषपा वोटर्स को लुभानी के लिए, कि मैं हिंदू हूँ और मंदीर मैंने बनाया है, नहीं, नहीं, ये ल माना जाता है कि बहु संख्यक समाज के लोग अब कॉंग्रेस को वोट नहीं करते हैं, ये गलत बात है, बहु संख्यक समाज के लोग जो हैं, कॉंग्रेस को वोट नहीं करते, कॉंग्रेस का असिरवाद नहीं होता है, कॉंग्रेस का इतना अच्छा नहीं होता ना, देश म पूरा साहर के लोग, सारे बस्ती के लोग, सारे जगा के लोग आके पूजा करते हैं उसमें, कोई रोक ठोक किसी करने, हर जाती का लोग उसमें जाके पूजा करता है, किसी को रोक ठोक नहीं है, लेकिन हम लोग ने इसका राजितिकरन नहीं किया, आप देखिए वो मंदीर का राजितिकरन हो, हम उस मंदीर के बारे में क्या बोले, हम भाजपाई खिलाप में क्या बोले अगर सुर्ज मंदिर को एक्जाम्पल ले लिजे और पिछले पांच वर्सों का अख़बार उठा लिजे सर्जू राय जी ने उस मंदिर के सर्जू राय जी कटर भाजपाई हैं कटर RSS के प्रोड़क्ट हैं और अगुवदाज भी कटर RSS के हैं दोनों के समर्थकों का बुलू प्रिंट निकाल लिजे पिछला पांच वर्सों का उनका अख़बार कटिंग निकाल लिजे मंदीर के बारे में कि उसमें क्या काम होता और क्या नहीं होता है आस्था के नाम पर किस तरह हिंदु धर्म को बदनाम किया गिया उस मंदीर को ले करके आप साक्षी का ब्जैंगबली मंदीर को ले करके यही सरजु राजी गूट और अरगुबादाजी गूट दोनों भाचपाय गूट है किस तरह मंदिर का राजिती करन करके किस तरह धर्म को बदनाम किया गिया दुसरे धर्म के जो लोग कटरवादी हैं तो खुस होते होंगे मुस्लिम में चाह सिक में चाह क्रिस्चन में 99% लोग बहुत अच्छे होते हैं हिंदू में भी लेगिन 1% लोग कटरवादी होते हैं तो वो ऐसे कटरवादी को तो मज़ा आता होगा हिंदू का नाम से यहां क्या बोले क्या करें जिसतरीका से लोग गलत काम किये हैं इस मंदीर में और हम लोग नहीं बोल रहें यह बीजेपी की लोग एक दुसरे को बोल रहें कोई कांगरेसी नहीं बोलने किया उसमा if देखिए तो यह जो आपने कहा कैसे कोलिब्रेट कीजेगा तो हमको लगता है कि अगर हमको आप टिकर्ट दे दिजे कांगर्स पार्टी टिकर्ट देगी तो सारे लोग हमको वोट इसलिए करेंगे और हम भारी बहुमत से जीतेंगे क्योंकि मेरे पिताजी के दुवारा मेरे दुवारा हमने इस सहर में कितने आंदूलन मजदूरों का आंदूलन किया है हजारों मजदूरों को employment दिये हैं मेरे पिताजी ने भी हजारों सेंक्रों लोगों को employment दिये थे हम लोगों ने कई बस्तियों के सेवा किया है तो सारे चीज लब हमको आप टिकट देंगे Congress Party और चुना लड़ाएगी तो लोग सब कुछ भूल करके हम लोगों को vote करेंगे आपने कहा कि मजदूरों के लिए आंदोलन किया है देश की बदलती राजनीती का एक कड़वा सच ये भी है कि आज के दौर में नेता काम के नाम पर vote नहीं मांग रहे है और जंता काम के नाम पर vote दे भी ने रही है जाती की राजनीती की जा रही है धर्म की राजनीती की ज थर्म के नाम पर वोट मांगे जाते है राज जाती के नाम पर मांगे कर रहे हैं टाटा बुलू सकोप में 6-700 वरकर जाकर देखिए मेरा अंदोलन का नतिजा नौपरी कर रहे हैं निवो को सिमेंट लोगों को यहां की जनता इस्तिमाल कर चुकी है इस्तिमाल कर पहस्वास करो हम इस्तिमाल हो गए हैं आज तक हम इलक्टराल प्रेटिस के लिए आगवा नहीं हुए थे इस बार आगे बढ़े हैं इस पहला बर घोशना किया कि मैं चुनौल लड़ूंगा तो मुझे अपार अगर पांच हजार करकरता और जनता मेरे साथ नहीं चलेगे तो जो बूलीगा पांच हजार चलेगे कम से कम तो मेरा कहने का यह है कि हम लोग इस्तिमाल हम लोग धर्म को नाम पर नहीं लाएंगे हम लोग कहीं भी धर्म और हम काम कर चुके हैं उसके बाद हम भाजपा इस थे सदन में निसिकान दूबे जी ने बात उठाया कि संथाल प्रगना में बंगला देशी घुसपैटी हो रहे है आदिवासियों का जो ग्राफ है पॉपलेशन है वो नीचे गिर रहा है इस पर क्या कहेंगे इस तरह की राजनिती भाच्वा हल्ला बोल रही है हिमन सुरेन के अपना वोटर समझ रहे है इस पर कुछ नहीं कर रहे है बंगला देशी घुसपैट कर रहे है देखे यह तो बहुत अच्छा सवाल आपने किया है देखे बिजेपी आज मैं अक्वा दो-तिन दिन से मैं देख रहा हूं निउस चैनल्स निउस चैनल्स में बिजेपी बोल यह कि बंगला देश पर रहूल गांधी चूपकियों है और दो बार बिजेपी के लोग बोल रहे है और एंकर जो है मीडिया के एंकर लोग वो लोग 20-20 बार बोल रहा है क्यों रहूल चूप है क्यों कांग्रेशी चूप है बंगला देश पर शर्मानी चाहिए ऐसे लोग में ये बनता है कि वो सत्ता से सवाल पूछे लेगिन पिछले दस वर्सों में सिर्फ राहुल गांधी से सवाल पूछी जाती है चले पूछे तो बहुत अच्छा काम किये हमको एक बात का सवाल दीजे आप तो प्रेस के लोग हैं कि जो बंगला देशी घुसपैटी हुई है ये बंगला देशी घुसपैटी ये किसका दाईतु है ये राज सरकार का दाईतु नहीं है ये दाईतु अगर है तो ये सिंटल की सरकार का दाईत है भाजपा की सरकार जो दिल्ली में बैठी है जो किंद्री सरकार होती उसका CRPF उसके अंडर में होता है और BSF उसके अंडर में होता है तो Border Security Force का और भारत सरकार का काम है कि कोई भी बिदेशी उस पेटी हमारे देश में नहीं आए अब बंगला देशी अगर घुस जा रहा है तो यह हिमन सोरेन और कॉंग्रेस की गलती है राहूल गांधी की गलती है और कि यह मोदी और अमिश्चा की गलती है यह जिम्मेवारी मोदी रामत साकी है लेकिन सवाल किसे पूछा रहा है राहूल गांधी से बंगला देश का इत तो इंद्रा गांधी जी निकिया और हम लोगोंने आज छोटा सा पकिस्तान आपको हालत खराब कर दे रहे हम लोग सबका 12 बजाक रखा हुआ है अतंगवादी लोग रोज घुसा दे रहे है अगर सोचे पूरा रहता तो क्या हल होता हमका ये लोग इनको शर्माना चाहिए ह जो है असरुच्छित हैं और वहां उनको मारा पीटा जा रहा हूँ आकर के यहां पर आंदोलन कर रहे हैं क्यूं नहीं इतनी ताकत है बीजेपी के सरकार मोधी सरकार के अंदर में कि उसको एक फोन कर दे इंद्रा गांधी ने एक फोन किया कि मैं ठीक से रहो तोड़ दें है बंगलादेश में आज वसंदर नहीं होता आज बीजेपी की सरकार कमजोर है बीजेपी के सरकार अपंग है बीजेपी की सरकार मोधी की सरकार मने सबसे अभित्ता का सबसे खतम सरकार है जिसने मेरे हिंदु भाई बैनों को बंगला देश में सुरक्षित नहीं रखा और सेख़़ो हमारे जो हिंदु भाई बैन मरा गए और यहां इस रिफ हिंदु करके हिंदु की बात करते हैं क्यों ने सुरक्षित रखा अपने हिंदु भाई को और जब बंगला देश को पिछले 10-15 वर्सों से बंगला देश को हम लोग प्रटक्ट किये थे ये अगर 24 घंटे के अंदर में वो सरकार गिरी है शेख हसीना की तो इसकी जिम्मेवारी मोधी सरकार की है मोधी सरकार को जिम्मेवारी लेना चाहिए था मोधी सरकार को इस बात का खौफ होना मोधी सरकार को इस बात के जिम्मेवारी लेनी चाहिए थे कि हमारे प्रटक्शन में अगर बंगला देश सेख हसीना की नहीं है मोदी साब की प्रेडिटी है आज अर्बो रुपिया का हमारा वहां वैपार वहां जुड़ा हुआ है और वो पूरा खराब होने जा रहा है आप दूसरी तरफ ले जा रहा है सवाल यह है कि छारखन के संधाल प्रगना में बंगलादेशी घुसपैटी हो रहे है यह बुद्धा उठा रहा है भाजपा एकदम हो रहा है घुसपैटी हो रहे है यह जमेवारी किसको है यह बिश्व सर्मा असाम के जो मुख्यमंत्री है यह बोल रहे है कि 40 परसंट असाम में हो गया तो भाईया कितना साल से तुम वहां मुख्यमंत्री यहां पर आके तुम रोज अपना कहानी बिदवा बिलाप कर रहे हो वहां पर तुम क्यों नहीं असाम में रोक के रखे हो तो मेरा कहना है अगर बंगलादेशी घुसपैटी घुस रहा है तो यह जिम्मेमारी भाजपा कि भाजपा वो लोग को घुसवा करके और इस तरीका का प्रपरगंडा करता है कि जो बहुत संख्यक भोट है वो कॉंग्रेस को नहीं मिले आज कहीं न कहीं मुस्लिम और अदिवासी का पार्टी है कॉंग्रेस पार्टी यह हला जूटा फैलाने में कहीं न कहीं कुछ पार्टी पारटी पोड़ा राज्ज का एस है मैंने कहा आपसे हम लोग सभी राज stip Tous देखते हैं हम लोग किसी एक रास और हो देखते थे हम जहारकन कहिँ दीखेंगे हमं आदिवासियों कहिँ दीखेंगा मुसलमान कहिँ दीखेंगे यह मेरा अधिकार है लेकिन यह प्रबल दावेदार कॉंग्रेस से अजे कुमार माने जा रहे है अगर कॉंग्रेस आपको सीट नहीं देती है तो आपका क्या स्टांड होगा देखे कॉंग्रेस अमुझस jjant mजा सीट नहीं देती है तो हमने 2500 बूत करीब करे भी बनाया है 38 साल से हम कॉंग्रेस का ज्धन्ण धोते आये हैं और अगर high command हमको नहीं देगी तो high command को हमको बताना चाहिए कि हमारे अंदर में क्या कमी है और क्यों नहीं टिकट देगी अगर हम उनके जबाब से satisfied रहेंगे तो एक परिस्थिती बनेगी और अगर satisfied नहीं रहेंगे तो दूसरी परिस्थिती बनेगी दूसरी परसी मदब निरदली आप चुनों में जाएंगे वो समय बताएगा लेकिन हम लोग कांग्रेसी हैं और कांग्रेसी होने के नाते हमारी खोन में कांग्रेसी है हम लोग पाटी के सच्चे सिपाही हैं अपना दादा जी, पिता जी, मैं सभी लोग कांगरेस में थे हमने महनत किया है इमांदारी से पाटी के नित्तित का हर आदेश को स्विकार किया है और मुझे दावेदारी आपके नजर में हो सकता हो लोग हूँ लेकिन हमको लगता है कि मेरे नजर है जो खबर सामने आ रही है अब तक अखबार के में हो सकता है बहुत सारे लोग बयान बहादूर होते हैं अखबार को अच्छा मैनेज करते हैं हमको अखबार मैनेज करने नहीं आता है लेकिन धरातल पर अगर कॉंग्रेस पार्टी सर्व नहीं बचाया पाए इस पर क्या कहेंगे कि हेलिकॉप्टर लैंडिंग कॉंग्रेस के द्वारा होती है एकदम आपने ठीक कहा एकदम आपने सही कहा बहुत अच्छा बात कहा कि अगर फिर से दोहर आएगे अपनी गलती को पाटी तो पाटी समझे और पाटी का हाई कामान को जिम्मेबारी लेना चाहिए है देखिए हम लोग तो सपाई को कांग्रेस के सपाई है लेगिन अगर हमको छोड़के दूसरा आदमी को टिकट देती है पाटी तो प्रदेश अध्यक्ष महोदे को और परभारी महोदे को और जो स्किनिंग कमेंटी उसको यह जिम्मेबारी लेना चाहिए हम लोग मदद करेंगे यह जिम्मेबारी लेना चाहिए कि अगर लोकल लोगों को छोड़ क्या बाहरी लोगों को टिकट दे रहे हैं तो वो जिताने के जिम्मेबारी लेना चाहिए अगर हारने के लिए लेका तो मेरा हमको मत दिजे, मेरा किसी कांगरेसी कार करता को दे दिजे, कमसे का नेता तो अगले बार का बनेगा वो, ये हेलिकॉप्टर से गौरब बल्लबाद जी को लाया, इतना पैसा हाईकामान ने उसको ये मदद भी किया, और उसके बाद भी भा गट दिलाएंगे बाहरी लोगों को उनको जिम्मेवारी लेनी पड़ेगी अगर जिम्मेवाली नहीं लेगी तो कॉंग्रेस पार्टी किसी की बाप की पार्टी नहीं है मैं दिल्ली में जाके भुखरताल पर बैठूंगा अगर इस तरह कोई काम किया गया तो और मैं बोल र अदमी के साथ में राहूल गांधी घर के सामने बैठूंगा अगर इस लोग ऐसा कोई डिसिजन लिया तो मैं बैठूंगा और जो लोग टिकट देंगे उनको जिम्मेवारी लेना पड़ेगा इस बात का कि वो लोग को बाहरी लोगों को जो लाएंगे या किसी को हेलिकॉ प्रस फीर से बैठाएंगे तो उसको जिताने के जिम्मेवारी लेना पड़ेगा हारने के लिए कि कापी अच्छी यहां पर हम लोगने मेहनत किया है हम नौ साल जिला देखे मेहनत किये हैं आज तक कोई दागने लगा मेरे उपर में कोई नहीं बोल सकता किसी का जमीन करेगा तो उसके खिलाप में मैं 100% बटोंगा चाहिए कोई भी पाटी का हो हम लोग पाटी के सिपाई हैं कर करता है हम लोग से बड़ा कोई नहीं राहूल कांधी के हम लोग ब्रिगेट के आदमी अठारा सीट है इस वक्त विधान सभा में आने वाले चिनौव में कितने ह 25 से ज्यादा सीट बने के कॉंग्रेस की अगर ज्यादा सीट दे तक 25 से पार होगे कॉंग्रेस का सीट चलिए आखिर में वीडियो देख रहे है पूर्वी विधान सभा के लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे पूर्वी विधान सभा के मेरे भाईयो बेहनों माताओं बुजूर्ग से युवा सबको एक कहूंगा कि मुझे मेरे समर्थन करें कॉंग्रेस पार्टी के हाइकमान तक मेरे बातों को पहुंचाएं अगर मैं सही में आप सब का सेवा किया हूँ मैं सही में आप सब के भाई विजय खान आपके लिए ये अच्छा उमिद्वार है तो जरूर अपना फेस्बूक ट्विटर सब के माध्यम से पार्टी का हाइकमान को बूलिए कि इसबटी कर दीजिया और आप लोग लग जाईए हर वेक्ति जैसे मैं हर मीटिंग में बेठा हूँ मैं 23 बैठक क मैं ही कहा हूँ कि आप अपने आपको विजय खान समझिए मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि आप लोग अपना सोसल मीडिया के माध्यम से कॉंग्रेस पार्टी का हाइकमान तक मेरी आवाज को पहुंचाईए मेरी ताकत आप लोग हैं और आप लोग के हिसाब समय तो ये थे वरिष्ट कॉंग्रेस ने आता विजय खान जो पिछले कई सालों से कॉंग्रेसी के सिपाही रहे हैं और अब इन्होंने इलान कर दिया है कि अगर पार्टी इन्हें टिकट देती है तो ये इच्छुक है इस विधान सबस सीट से चुनौ लड़ने के लिए नौ साल इन्होंने जिला दिहश का पत समाला है कॉंग्रेस का और अब इन्होंने वादा किया है कि अगर वो चुनौ जीत कर आते है तो इस छेतर को नशामुग बनाएंगे और जो पूरी विधान सबस छेतर से युवा जो पलाइन कर रहे है रोजगार के लिए उसको रोक रजम शेपर